हेलो डियर स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का RB Edutricks YouTube channel पर। साथियों, rajasthan Police के जो भी साथी हैं वो यहाँ पर एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में आप सभी के लिए यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ कि कुछ फॉर्म्स के अपडेट हैं और साथ ही साथ जिन्होंने भी अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है उनके लिए क्या महत्वपूर्ण निर्देश रह सकते हैं, यहाँ पर इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो मैं सभी साथियों को बता देता हूं कि जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया है वो प्लीज़ अभी तक फॉर्म आप जो हो वो इतना वेट मत करो। अभी जो वो लास्ट डेट नज़दीक है, साइट हैंग करने लग जाएगी और आगे डेट बढ़ने की भी कम संभावना है। साथियों, अभी आपको क्या करना है, फॉर्म फिल कर देना है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट में आप कमेंट कर सकते हैं। और जिन साथियों ने अभी तक फॉर्म अप्लाई कर दिया है वो किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपने कहाँ से फॉर्म अप्लाई किया है वो कमेंट में ज़रूर कर देना। साथियों, सबसे ज़्यादा तो आपने वीडियोज़ के सेक्शन के अंदर सभी के देखा होगा कि जो सब साथी हैं वो 200 प्लस अंक ही बता रहे हैं, चाहे ई डब्ल्यू एस का हो चाहे जनरल का हो। वो बोलते हैं कि हमारे तो 200 प्लस में है और हमें 10 से 15 लड़के ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर झालावाड़ से फॉर्म फिल कर दिया। ऐसे कमेंट आप देखते होंगे। साथियों, इन सभी कमेंट को देखकर आपको घबराना नहीं है, क्योंकि जब सीईटी का रिजल्ट आया था साथियों, वहाँ पर आपने वोटिंग में भी देखा होगा और वैसे भी देखा होगा कि सभी जो कैंडिडेट हैं वो ज़्यादातर यहाँ पर 120 से लेकर 150 के बीच वाले ही मिल रहे थे। आप सभी ने देखा होगा जो भी साथी यहाँ पर सीईटी का रिजल्ट देख रहे थे। साथियों, ऐसे में आपको घबराना नहीं है, आपको जहाँ से भी अच्छा लगे। देखिए, मैं आप सभी के लिए बताऊंगा कि 140 से 160 के बीच में है वो क्या करें, कैसे फॉर्म भरें, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले तो आपका यहाँ पर ये डीमोटिवेट वाला कमेंट है वो सबसे पहले मैं आपका दिमाग के अंदर ये क्लियर कर देता हूँ कि 200 प्लस मार्क्स का कमेंट देखकर आपको घबराना नहीं है। आपने जहाँ से भी फॉर्म डालना है, जहाँ से भी आपने डिसाइड कर रखा वहाँ से फॉर्म डालिए। ऐसे बहुत से कम कैंडिडेट आपको मिलेंगे जिनको 200 प्लस मार्क्स गए हुए हैं और जिनके गए हुए हैं वो जेन्युइन है। वो यहाँ पर बार बार आपको कमेंट करके नहीं बताएंगे कि हम 10 से 15 लड़के थे और यहाँ से हमने फॉर्म फिल कर दिया। वैसे किसी का भी मोटिवेशन नहीं तोड़ते हैं क्योंकि वो पढ़ने वाले स्टूडेंट होते हैं। दूसरा पॉइंट ये है साथियों कि वैकेंसी नहीं थी फिर भी फॉर्म भर दिया, यानी कि आपके यहाँ पर पद थे ही नहीं, जैसे कि ओबीसी हैं और एससी एसटी के यहाँ पर वैकेंसी नहीं थी और आपने क्या कर दिया, जीरो वैकेंसी के ऊपर भी फॉर्म फिल कर दिया। तो क्या ऐसे में हम जनरल के अंदर काउंट होंगे? साथियों, यहाँ पर देखिए, अगर आप जनरल के अंदर तभी काउंट हो सकते हो जब आपकी जो एज है वो जनरल के अंडर में आती हो, यानी कि जनरल वाले कैंडिडेट के बराबर अगर आपकी एज है तो आप जनरल में काउंट हो सकते हो। लेकिन फिर भी आपको क्या करना है, वहाँ से जनरल से फॉर्म अप्लाई करना जरूरी है। यानी कि अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई नहीं किया और आपने ओबीसी ही फॉर्म अप्लाई किया है और जीरो वैकेंसीज हैं, तो ये साथियों आपने गलती कर रखी है। यहाँ पर देखिए, बहुत कम चांसेज हैं कि आप जनरल के अंदर काउंट हो पाओगे। तो ऐसे में जिन भी साथियों ने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है वो प्लीज़ इस तरीके को वैकेंसी वो अच्छी तरीके से देखकर या फिर आप किसी अन्य साथी से डिस्कस करके ही फॉर्म अप्लाई करना। ऐसे में गलती मत करो क्योंकि मौके बार बार नहीं मिलेंगे। 140 से 160 के बीच में जिन भी कैंडिडेट के यहाँ पर मार्क्स बन रहे हैं वो मैं आप सभी साथियों से रिक्वेस्ट करूंगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा जहां पर पद हैं वहां पर अप्लाई कीजिए, क्योंकि एक स्टूडेंट है उसका गुणा पंद्रह, यानी कि एक जो वैकेंसी है, एक पोस्ट है, वो आपके पंद्रह स्टूडेंट के बराबर जा रही है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जिनके भी कम मार्क्स है ना वो यहाँ पर या तो बिल्कुल कम पर भर दो। देखिए यहाँ पर चांस दो हैं, या तो आप बिल्कुल कम पर यहाँ पर एक या फिर दो वैकेंसी हैं या फिर तीन छः चार वैकेंसी तक भी हैं, तो आप वहाँ से फॉर्म भरो अगर आपको रिस्क ही लेनी है तो। और अगर नहीं लेना चाहते और आप सोचते हो कि कुछ तो चांसेज हो जाए हमारा नंबर आने का, तो साथियों सबसे ज़्यादा वाले पदों के ऊपर आप वैकेंसी के लिए अप्लाई कर दीजिए। सबसे ज़्यादा पद कहाँ से हैं, झालावाड़ से हैं या फिर आपके बाड़मेर से पद हैं, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में जो है वो लास्ट पॉइंट ये है साथियों कि फिजिकल कब तक हो सकता है। तो देखिए फिजिकल जो वो अक्टूबर के अंदर होने के चांसेस हैं, अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर या फिर सेकंड वीक के अंदर होने के चांसेस हैं, क्योंकि यहाँ पर अगस्त जो वो पूरा का पूरा फॉर्म में चला गया। उसके बाद में यहाँ पर लगभग पंद्रह से बीस दिन आपके लग जाएंगे रिजल्ट आने में। रिजल्ट किसका, सीईटी का जो मार्क्स का पंद्रह गुना का रिजल्ट है, यानी कि कौन कौन कैंडिडेट है वो एलिजिबल है यहाँ पर फिजिकल देने के लिए, वो हो जाएंगे। उसके बाद में जो आपका मेन पॉइंट आएगा, उसके बाद में आप सभी जो भी साथी हैं वो फिजिकल के लिए जो अप्लाई होंगे उनके यहाँ पर डेट बता दी जाएगी। तो ऐसे करके लगभग यहाँ पर एक महीने का टाइम तो निकल जाएगा आराम से साथियों। तो आप सभी को ध्यान रखना है कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर शायद आपका फिजिकल होने की पूरी संभावना है। तो जो भी साथी अभी तक जिन्होंने फॉर्म भर दिया वो एक बार कमेंट जरूर कर देना, ताकि एक दूसरे स्टूडेंट को पता चले, और जिन्होंने नहीं भरा वो फॉर्म जल्दी से भर दीजिए क्योंकि लास्ट डेट बहुत नज़दीक है। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो के अंदर। धन्यवाद।